हलो एबरिबरन कैसे हो आप सब आज मैं आपके लिए एक अनुखी रेसिपी लेकर आई हूँ बेसन के लड़ू, रवा लड़ू, होती चुर के लड़ू ये सब लड़ू तो आपने खाये ही होगे लेकिन आज हम बनाने जाने वाले ये लड़ू शाहिद ही आपने टेस्ट किये होगे आज हम मखाने से लड़ू बनाने वाले हैं जी हाँ, ये लड़ू बहुत ही हेल्दी और टेस्टी लगते हैं बहुत कम सामगरी में और जल्दी बनने वाले ये लड़ू है इसमें एक खास बात यह है कि हम इसमें शुगर का इस्तमाल नहीं करेंगे इसलिए ये वाले लड़ू बनाने के लिए आपको शुगर की चाशनी बनाने की भी ज़रूरत नहीं है तो चलो, शुरू करते हैं आज की ये आनोगी रेसिपी मखाने के लड़ू बनाने के लिए आपको लेना है दो कप मखाने, एक कप बादाम, एक कप काजू, दस से बारा खजूर, बीज निकाल कर वन फोर्थ कप गूर, चार बड़े चम्मच घी, आदा चम्मच गोंद के टुकडे और एक बड़ा चम्मच पॉपी सीड्स तो लड़ू बनाने के लिए, सबसे पहले आप इन सब सामगरी को रोस्ट कर लिजिए सबसे पहले पैन में एक चम्मच गी डाल कर मखाने को अच्छे से रोस्ट कर लिजिए इसके लिए ग्यास मेडियम फ्लेम पर ही रखिए दो से तीन मिनिट में मखाने का कलर चेंज होने लगेगा तब मखाने को एक बाउल में निकाल लीजिए फिर उसी पैन में आप खसकस भी रोस्ट कर लीजिए खसकस को थोड़ा रोस्ट करके उसको भी आप बाउल में निकाल लीजिए सेम पैन में एक स्पुन घी और बादम डालिए बादम को लाइट रोस्ट करके उसको बाउल में निकाल लिजे उसी पैन में बचे हुए घी में आप काजू भी रोस्ट कर लिजे काजू और बादम को आपको लाइट ही रोस्ट करना है काजु को लाइट रोस्ट करने के बाद उसको भी आप बाउल में निकाल लीजिए लास्ट में बचे हुए घी में गोंद को भी फ्राइ कर लीजिए अगर आपके पास गोंद नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हो ये बिल्कुल आप्शनल है गोंद के बीना भी ये लड़ू उतनी ही टेस्टी लगते है लेकिन सर्दी के मोसम में गोंद सेहत के लिए अच्छा होता है इसलिए मैं इसको लड़ू में डाल रही हूँ आप देख सकते हो गोंद को फ्राइ करने के बाद ये फुलकर डबल हो गया है अब इसको भी आप सेम बाउन में निकाल लीजिए खजूर और गूर्ड छोड़ कर सब इंग्रिडियन्स हमने फ्राइ कर लिये है खजूर को ऐसे ही बाउन में डालिए अब एक बड़ा वाला मिक्सिर जार लेकर इन सब को जार में डालिए गुर्ड को भी इसमें डालिए इसे अठ्छे से पीस लीजिए बिल्कुल इसकी फाइन पाउडर बना लीजिए देखिए इस प्रकर इस मिक्शर को आप एक बाउन में निकाल लीजिए अब आप इसके छोटे-छोटे लड़ू बना लीजिए देखिए इस प्रकर से लड़ू की साइज आप आपके हिसाब से छोटी बड़ी कर सकते हो इस प्रकर आप सब लड़ू बना लीजिए यहाँ पर सब लड़ू बनकर ready है अब मैं आपको एक लड़ू तोड़ कर दिखाती हूँ आप देख सकते हो यह बहुत ही सॉफ्ट बने हैं और अंदर का टेक्स्चर भी देखिए हम देखते ही मूँ में पानी आ रहा है इसको आप मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में लंच और डिनर के बाद एज स्वीट डिश इविनिंग टी टाइम पर खा सकते हो यह बहुत ही हेल्दी लड़ू है इसलिए इसको आप बच्चों के टिफिन बॉक्स में भी दे सकते हो व्रत इन्हें आज की ए डिश आपको पसंद आई है और आप इसको जरूर बनाओगे अगर मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक और जादा से जादा शेयर कीजें और ऐसी ही नई नई रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजें थैंक और अभर आपको खिए मेरे ऑसे लेत इंटर एड है और आपको लाइक और आया है।